नमस्कार साथियों, एक टॉपिक एक वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। आज वीडियो नंबर 11, टॉपिक होगा LCM. ऐसे कैंडिडेट जिनको गणित में कुछ भी नहीं आता है उन्हें गणित में मास्टर बनाते हैं हम। आइए देखते हैं कैसे होता है। पहले दो बहुत ही बेहतरीन ट्रिक और टिप्स जो सबके काम का है, उसके बाद बेसिक पर आएंगे। ठीक है, ये नंबर्स आपको दिए हैं, इनका LCM निकालना है चुटकियों में, कलम का कोई जरूरत नहीं है। ये नंबर क्या है, तीन और पांच। आपको पता है कि इनका कोई भी आपस में कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। समझ रहे हो ना, गुणनखंड और गुणज पहले पढ़ा चुका हूं। तो ऐसी संख्याएं जिनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है मेरे साथी, उनका जो LCM होता है वो उनका गुणा करने पे निकलता है, यानी तीन पचे पंद्रह इसका आंसर है। ठीक है, आपको कुछ भी नहीं करना, कोई कलम की जरूरत नहीं है। अगला, चाहे संख्या कितनी भी हो कोई मायने नहीं रखता है। इसमें भले तीन नंबर है, लेकिन अगर आप देखो सात, दो और पांच, इनका कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो दोनों में कॉमन हो, नहीं है ना। तो क्या करोगे, इनका गुणा कर लोगे, सबका सबका मल्टीपल कर लो। सात दूना चौदह पंचे सत्तर, तो कितना हो जाएगा इसका, सेवन जीरो सेवेंटी। सेवेंटी क्या होगा इसका, कॉमन फैक्टर होगा, कॉमन फैक्टर नहीं होगा, LCM होगा। ठीक है, तो इसमें कोई भी पेन की आपको जरूरत नहीं है, आप सीधा सीधा मल्टीपल कर लो, बस हो गया खत्म। ठीक है, अगला क्या है, अगला देखिए इसमें दूसरी वाली ट्रिक्स एंड टिप्स। हाँ जी मिस्टर, क्लास चल रहा है भाई। तो <clears throat> अब देखिए इसमें क्या है, इसमें सभी नंबर्स में एक चीज कॉमन लग रहा है आपको, क्या है वो? अगर आप सबसे बड़ा वाला गिनती देखिए तो वो बाकी छोटी सभी नंबर से पूर्णतः डिवाइड है। एक बार चेक करिए, मुझे बताइए है कि नहीं। अगर आप टेन से डिवाइड करते हैं एट्टी डिवाइड है, ट्वेंटी से फोर्टी से सबसे डिवाइड है। अगर कहीं ऐसी सीरीज बनती है तो ऐसी कंडीशन में आपका LCM आपकी सबसे बड़की वाली संख्या होती है, तो आप आंख बंद करके लगा सकते हो सबसे बड़ी वाली नंबर यानी एटी। ठीक है, करके भी देख लेना, वही आएगा। अगला देखिए, लेकिन ये कंडीशन है कि जो सबसे बड़ी वाली संख्या है वो बाकी सभी छोटी संख्याओं से पूर्णतः डिवाइड होना चाहिए। ठीक है, फुली डिविजिबल होना चाहिए। देखो कैसे, देखो 120 है, 120 को अगर आप 15 से डिवाइड करोगे पूरी तरीके से हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, तीस साठ सबसे हो जाएगा। इसका मतलब इसका LCM ही होगा। आप कहोगे ये क्या है, किसी में बता नहीं रहे हो, ऐसे लिख दे रहे हो। चलो मैं इसी को करके तुम्हें दिखा देता हूँ। सिर्फ LCM निकालना है ना, बिल्कुल बेसिक तरीके पे नहीं जा रहा हूँ मैं, आपको LCM निकाल के दिखाऊंगा बेसिक तरीके पे। अगले अभी क्वेश्चन से मैं चलूंगा, ठीक है, बस पूरा एंड तक देखना प्यार से। तो इसमें जो सबसे बड़ा से बड़ा विभाजक है, एक प्रकार से कहें गुणनखंड है, उसी से डिवाइड करेंगे। ठीक है, तो पंद्रह है, तो पंद्रह दूना तीस, पंद्रह चौका साठ, पंद्रह अट्ठे, ठीक है ना, पंद्रह चौका साठ, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस। ओके डन। अब देखो इसमें दो से डिवाइड करोगे ओके, अब इसमें दो से करोगे और फिर एक बार दो हो जाएगा। जरा गुणा कर लो, पंद्रह दूना तीस, तीस दूना साठ, साठ दूना एक सौ बीस, कितना आएगा? एक सौ बीस। ये बहुत ही बेसिक तरीका नहीं था, लेकिन मैंने आपको LCM बता दिया। बेसिक वाले में चलते हैं, एकदम छोटे बच्चों वाले में, यहीं से तो आपकी शुरुआत होती है। अभी तक तो टिप्स ऑन ट्रिक था, ठीक है। चलो देखो कैसे करेंगे प्यारे साथी, एक बात ईमानदारी से देखना, पूरा वीडियो देखना पांच से सात मिनट तक, ठीक है। और लाइक कर दो फट से, नहीं किए हो तो जिम्मेदारी आपकी है, जिससे और आप बेहतरीन वीडियो जा सके, है ना। चलो, गुणनखंड विधि नहीं है, ये भाग विधि है। तो भाग विधि में पहले ऐसे खचा लेते हैं जिसे तुम्हें दिख रहा है, ठीक है। इनके ऊपर इनको पूरी फुल इज्जत के साथ बैठा देते हैं इसे, ठीक है। अब एक ऐसी बड़ी से बड़ी गिनती सोचते हैं जिससे भाग करने पर ये दोनों पूरी तरह से डिवाइड हो जाएं, ठीक है। तो इसमें बहुत ज़्यादा सोचना नहीं, गिनती बहुत छोटी है। पहली संख्या वन है, वन से दोनों डिवाइड है, लेकिन वन एकमात्र ऐसी संख्या जिसकी कोई कहीं इज्जत नहीं है, क्योंकि वन से डिवाइड करने पर ही क्या मिलता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इससे करेंगे ही नहीं। अगला है दो। अब देखो डिवाइड होंगे या नहीं होंगे कैसे जानेंगे, इसके लिए आपको डिविजिबिलिटी रूल आना चाहिए, विभाज्यता नियम। ये तो संख्याएं छोटी हैं, बड़ी बड़ी संख्याएं हों तो आप कैसे डिसाइड करोगे दो से कटेगा, तीन से, पाँच से, सात से कैसे, वो चीज़ आपको विभाज्यता नियम में क्लियर हो जाएगा। कमेंट करके बताना अगर आपको डिविजिबिलिटी रूल नहीं आता, ठीक है। चलो तो भाई साहब दो ऐसी संख्या जिनसे ये दोनों पूरी तरह से डिवाइड हो जाएंगे। दो का भाग करोगे बारह में तो आएगा छः। हमें यहाँ केवल कोएफिशिएंट यानी भागफल लिखना है बस। ये दो सात चौदह, ठीक है। फिर दो से करोगे दो तिया छः, ऐसे लिखते जाना, यही बिल्कुल बेसिक वाला तरीका यही है। जब तक कटेगा चाहे एक है क्यों ना कटे, वैसे लिखते जाएंगे, ठीक है। दो से छः में भाग करेंगे, तीन आएगा भागफल और शेषफल जीरो आएगा। दो से सात में भाग करोगे, देखो शेषफल आ जाएगा। ऐसी कंडीशन में हम जो है उसे कंसीडर नहीं करते, ठीक है। जैसे दो तिहाई छः, देखो शेषफल जीरो आ गया। दो से मैंने सेवन में भाग किया मेरे भैया, तो दो तिहाई छः, शेषफल वन आ गया। अगर कहीं शेषफल आ रहा है तो फिर हम उसको भाग नहीं करते, उसको नहीं मानते हैं, ठीक है। फिर हम पूरी की पूरी गिनती ही नीचे उतार देते हैं अगर रिमाइंडर आ रहा है, ठीक है, याद रखना इसको। तो यहाँ मुझे दो से भाग करने पर सात में शेषफल बच रहा था, इसलिए मैंने नहीं किया, है ना, उसको ऐसे लिख दिया, ये याद रखना। चलो आगे, अब क्या करोगे, इसमें देखो भागफल जो तीन आया था मैंने वही वन नीचे लिखा है, बस ऐसे ही सब में करते हैं, शेषफल से कोई मतलब नहीं, ठीक है। अब तीन और सात है, एक बार तीन से डिवाइड करोगे, फिर सात को लिख दोगे, फिर सात से डिवाइड करोगे, नीचे जब तक वन वन ना आ जाए बस खत्म। अब लिखो यहाँ LCM बराबर क्या होगा, दो दो तीन और सात, तो दो दूना चार, तीन बारह सत्ते चौरासी होता है, एटी फोर ना। देखो LCM की एक विशेषता होती है प्यारे साथी, वो क्या है कि LCM में अगर हम इनको, किनको जो LCM आया है उसको अगर हम भाग करें दिए गए बाकी नंबर से तो जीरो शेषफल आना चाहिए। अगर आ रहा है तो LCM सही है, अन्यथा गलत है। देखो चेक कर लेते हैं गलत है कि सही है। कैसे? 84 है ना बच्चा, 84 को 12 से भाग करो यानी 12 से, तो 12 से बन जा 84, सो जीरो आ गया। इसका मतलब पहले के लिए तो सही है, दूसरे के लिए क्या ही इसको अपच काहे को हो रही है। चौदह छंग चौरासी होता है, यानी फोर्टीन सिक्स जा एट्टी फोर, ये भी डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब हमारा LCM सही है, है ना। किसी को कोई डाउट्स तो मुझे बता दो, नहीं ना? चलो पक्का कर लोगे सभी लोग ना, ईमानदारी से बताओ इसका LCM कितना होगा, बहुत जल्दी जल्दी से, क्योंकि 10 मिनट से ज्यादा क्लास नहीं होनी चाहिए। चलो भैया 16 और 18, एक ऐसी बड़ी से बड़ी नंबर जिससे ये दोनों पूर्णतः डिवाइड हो जाएं। प्यारे साथी लाइव में ना वो मजा नहीं आता, वो फोकस नहीं कर पाता मैं पढ़ाने पे, इसलिए मैं सोचा छोटे छोटे वीडियो की सीरीज दे दूं आपको। बाकी रात के 9 बजे से लाइव पढ़ाता हूँ डेली, आओ, उसमें ज्यादा बातचीत हो जाती है, कमेंट हो जाते हैं, मजा नहीं आती, मतलब अंदर से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता मुझको खुद को। अगर मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ किसी क्लास से, तुम कैसे हो सकते हो? नहीं हो पाओगे कभी नहीं। चलो तो ये 2 से डिवाइड होगा, टू एट जा एंड टू नाइन जा। अब देखो कोई ऐसा नंबर पैदा नहीं हुआ जिससे ये दोनों साथ में डिवाइड हो जाए, ये अलग अलग कैटेगरी के लोग हैं भाई, इनकी सोच मानसिकता अलग अलग है, तो इनको अलग अलग निपटाएंगे, ठीक है। कैसे? पहले नंबर को ले लो। देखो अगर हम चाहें तो LCM यहीं डिसाइड हो गया है, क्या 8 का 9 में गुणा कर लो, क्योंकि इनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होने वाला है। तो आठ नौ बहत्तर, बहत्तर का 2 गुना कर दो, सत्तर दूना एक सौ चवालीस, चालीस होता है, बहत्तर दूना एक सौ चवालीस हो जाएगा, वन फोर्टी फोर आंसर आ जाएगा। लेकिन जो बिल्कुल बेसिक तरीका है उसमें ऐसा नहीं करते हैं। उसमें क्या करते हैं साथी मेरे, उसमें हम छोटे से छोटे नंबर से उसको बार बार डिवाइड करते हैं, ठीक है, बेसिक वही तरीका है। बाकी आंसर तो आ गया, यहीं डिसाइड हो गया, ठीक है। तो 2 से फिर से डिवाइड करोगे, दो चौक आठ, नौ ऐसे लिख दोगे क्योंकि इसमें आएगा रिमाइंडर, अभी भी बताया था, उसको कंसीडर नहीं करेंगे। फिर 2 से टू टू जा फोर एंड नाइन, फिर 2 से टू वन जा एंड नाइन। अब देखो पहला वाला 1 आ गया, अब अगले के लिए सोचो, अगला 2 से डिवाइड होगा नहीं, उतना तुम जान में करते हो 3 से होता है, है ना। तो थ्री थ्री जा नाइन एंड फिर फिर थ्री वन जा थ्री। ये है बिल्कुल अच्छा वाला और बेसिक वाला तरीका। बाकी सिर्फ आंसर निकालना है अगर कंपटीशन में तो ये सब नहीं करना है, ये सिर्फ बेसिक वालों के लिए बता रहा हूं जिनको सीखना है, जो अभी नाम लेना सीख रहे हैं। हाँ? चलो आ, फिर क्या करेंगे, लिखेंगे LCM बराबर ये जितना बार भी है, 4 बार है, देखो कितना बार, 4 बार, और फिर 3 कितना बार है, 2 बार, सबका कर लेते हैं मल्टीपल, यही हो जाता है LCM. और इसी को कहते हैं भाग विधि से LCM. क्या कहते हैं बच्चा, भाग विधि से LCM. 2 दूना 4 दूना 8 दूना 16, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस को 3 से गुणा कर लो मेरे भाई, तो तीन अठे चौबीस और तीन चौक बारह दो चौदह, वन फोर्टी फोर आपका आंसर आएगा। अगर आपको तनिक भी याद है तो अभी मैं कुछ सेकंड पहले बोला था 144 आएगा, बोला था ना। तो कैसे लग रहा है आपको वीडियो? अगर अभी तक भी लाइक नहीं किया हो तो भाई हद है, बिल्कुल भी समझ ही नहीं रहो मेरी दुख दर्द फीलिंग। भाई लाइक करो फटाफट, जिससे ज़्यादा लोगों को मिले ये। और मैं अभी अभी सो के उठाऊं बिना पानी पिए बिना कुछ किए, मैंने सोचा कि तुम्हें वीडियो देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टाइम आपका ना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। याद रखना, वक्त कभी लौट के नहीं आता है, तो समय बर्बाद ना करो सोशल मीडिया में, रील्स में या फालतू चीज़ों में, पढ़ाई पे फोकस करो अगर कुछ करना है तो। समझ रहे हो कि नहीं? वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है और वक्त फकीर को भी हुजूर बना देता है। और वक्त की परवाह कर लो मुन्ना, क्योंकि वक्त कोयले को भी कोहिनूर बना देता है, कोयले को कोहिनूर बना देता है और कोहिनूर को कोयला भी बना देता है, याद रखना, ठीक है। तो वक्त आगे इजाजत नहीं देता मुझे अब कि मैं और आगे इसमें कुछ करूं। तो अगला टॉपिक, अगले पॉइंट्स अगले वीडियो में। बहुत सारे क्वेश्चन है, इनका जवाब देना कमेंट में मुझे कितना आएगा, ठीक है। Thank you. Share करके जाना अपने दोस्तों को, चाहे कोई देखे या ना देखे, जबरदस्ती किसी न किसी को वीडियो भेज के जाना।